आपको बताऊंगा जो क्वालिट डिपार्टमेंट का है मतलब क्वालिट डिपार्टमेंट मेकानिकल इंजिनिंग से बिलॉग करता है बंदा हूँ तो यह मेरा एक फ्रेंड ओफ्रेंड का क्या है किस्टडी है उसने डिप्लोमा किया था उसके बाद एक जगा पर जॉब कर उसने चोटे जगह पर स्टाटिंग 8000 सेल्डी था एक साल उहाँ पर जॉब किया फिर उसने एक जगह पर क्या करा स्विच करा दो साल नोक्री करा टोटल कितना हो गया थ露ी एर्स का जॉब हो गया एक डिपार्टमेंट ओभी क्क्वाली से उसका उसने क्या करा उसका जो रिजूम में था आपडेटीड रिजूम में जहां जाँ उसने काम किया क्या चीज़े उसमेंgend पर अपलोड कर दिया यहांपर कुछ फेक भी चीज़ें बताऊंगा व experience होता है उनको करते हो लेकिन उनसे ही मैंने डेटा को वेरिफाई करा जो उन्हें बताया मतलब जो मरे दोस्त ने फ्रेंड और फ्रेंड ने मुझे बताया इसके बास कॉल आया कंपनी से तो उसने पूला कि एक्शूल इसके कंपनी से कॉल फैंसे कंसल्टें आना मुस्किल यह कउल करेगा लेकिन जो genuine होगा आपको कभी भी एक भी रूपिया नहीं मागेगा पहला दूसरी बात आपका interview company में ही होगा company बाला interview लेगा maximum chance सही है maximum chance ही होते है में क्या निकलगा आईटी में हो सकता है जो call consultant ने interview लेकिन पैसा नहीं मागेगा आपसे पैसा company वाला उनको pay करता है आपसे क्यों लेंगे यो पहली बात यह मैं आपको बता रहा हूं या सबको पता नहीं होता इसके बारे में तो अब call उसने क्या गरा गया interview दिया और selection हुआ लेकिन यह process में कितना salary था उसका पहले जो last three years के बाउस को salary था I think 25 to 30,000 अब उसका salary वा 50,000 अच्छे company में अगर इंदिया में चार automobile sector की बात करेंगे तो उसका एक में selection हुआ है top four की बात कर लो एक में उसका selection हुआ है as a quality engineer quality engineer के तोर पर उसका selection हुआ है आपको के समझ में क्या आया बीटे के बाद भी पॉस्टीवल है मैंने के सडी बनाया था बीटे का मेरे फ्रेंड था उसने 5000 से सुरू किया था एक workshop से आप वो काफी बड़ी company में एक production manager या production head है तो वह भी काफी बड़ा मतलब सब्सक्राइब क्या समझ मारे एक quality department में काफी अच्छा क्या है growth है पहली बात क्वालिटी ऐसा डिपार्ट्मेंट जहां पर automation अना थोड़ा मुस्किल है तो definitely it will help you तो पहला quality department growth अच्छा है दूसरा अगर छोटी जोब मिल रहा है बड़े नहीं मिल रहा है campus placement नहीं हो रहे है छोटी जोब ले लो एक साल काम कियो करो switch करो तो बैटर कंपनी में जाओ वहां पर काम करो महनत करो सीखो चीजों को knowledge को improve करो growth करो अपना अपने पूरा question practical plus basic question पूछा जाएगा तो जब भी आप interview दोने जाएंगे after even getting experience from company basic आपका clear होना चाहिए जैसे उसको पूछा गया था micrometer के list count क्या होता है वर्नर केली पर उसके सामने रख दिया गया तो भाई साब इसका बताओ क्या-क्या उसके पूर्जे हैं मतलब क्या-क्या parts है तो ऐसे question आपको पूछा जा सकता है राइट देखेना ask you basic question उसको basic measurement question बोला था I think scale से related राइट वो ED question था तो आप question पूछा जाएगा तो उसने ब process को अबर follow करते हैं तो आपको definitely help मिलेगा यहाँ पर जो मैं आपको key points बताये तो आपको पता लग गया कि starting चोटे से करेंगे बड़े तक पहुंच सकते हैं लेकि महनत की जरूत है अपने जो कमी है उसको दूर करने की जरूत है पहला दूसरा तीसरा आपको एक साल जोब कर लो ताकि interview जल्दी clear हो जाए right because देखो after interview को लेगा HR लेगा या फिर चो हैड होगा वो लेगा तो definitely HR कुछ question आपको पूछेंगे और आपको answer देना होगा और इसके लिए आपके अंदर स्कील होना चाहिए स्वाप स्कील मतलब थोड़ा इंग्लिस ठीक ठाक होना चाहिए थे इंप्रूब हो जाता है अटलिस्ट को मतलब काम चलाओ इंग्लिस सिख लो it will help you my dear I am telling you right because आंग टाइम म में इतने jobs जो अभी भी है that's because of only English इतना IT सेक्टर है that's because of English राइट इस वीडियो में इतना ही था thank you very much for watching this video अच्छा लगा लाइक करिए दोस्तों को जरूर फॉरवर्ड करिए ताकि थोड़ा सा उनका मोनोबल बड़े हाँ भाई प्रोमोशन मिल सकता है और stay take care thank you very much God bless you bye bye comment करो कोई problem आ रहा है I will try to create a video thank you very much bye bye